हीज हो गया तो इसका हीज हो गया। अब सवाल ये बात का फंसता है कि साला हीज है और हीज है, ये पॉजिटिव एडजेक्टिव ये पॉजिटिव प्रोनाउन, पहचानेंगे कैसे कि पॉजिटिव एडजेक्टिव है पॉजिटिव प्रोनाउन। तो ध्यान रखना है कि पॉजिटिव एडजेक्टिव के बाद नाउन का प्रयोग हम करेंगे, लेकिन पॉजिटिव प्रोनाउन के बाद हम नाउन का प्रयोग नहीं करेंगे। चलिए अभी हम पढ़ेंगे फिलर्स। ये जो फिलर्स है वो 2023 में पूछा गया है, ज़्यादा फिलर्स पूछा नहीं गया था। किसी सेट में दो था तो किसी सेट में नहीं था, किसी सेट में एक था। ये एसएससी है, पता नहीं क्या करता है, समझ में नहीं आता। कभी-कभी किस्मत से खेल जाता है। किस्मत से इसलिए खेल जाता है कि दो फिलर्स दे दिया और दोनों ऐसा दे दिया कि मान लेते हैं ठीक है हम एग्जाम में बैठे हैं और ऐसा फिलर्स मिल गया जिसका मीनिंग हम सबसे पहली बार देखे हों। कोई कोई सेट इतना आसान कर देता है कि लोग पच्चीसों पच्चीस ठोकाते हैं और कोई कोई सेट इतना टफ हो जाता है कि लोगों का अठारह और सात हो जाता है। मेरा कहना है बनाना है तो नॉर्मल बनाओ यार, काहे गरीब का जान लेगा। और अधिकतर वो टफ सेट में वही लोग फंसा है ना जिसका यहाँ बीस पाँच और अठारह सात हुआ करता था आसाम सेट में, अब वहाँ सोच लीजिए कि वहाँ अगर मिलता होगा तो क्या होता होगा। तो किस्मत तो खराब ही है ये। अब यहाँ बीस पाँच हो रहा है, वो अपने आप में तो इंग्लिश खराब तो नहीं है, जिसका बीस पाँच हो रहा है उसका इंग्लिश तो खराब नहीं है, ये तो हंड्रेड परसेंट पता है सबको। ये बड़े-बड़े टीचरों को भी पता है कि अगर बीस पाँच हुआ है इसका, इसका मतलब इंग्लिश खराब नहीं है, इंग्लिश एवरेज भी नहीं है, एवरेज से ही ज़्यादा है, तभी बीस पाँच हुआ है, एवरेज से थोड़ा ज़्यादा ही है तभी बीस पाँच हुआ है, सबको पता है। एवरेज किसको कहते हैं, जिसका अठारह सही हो रहा है, सत्रह सही हो रहा है, है ना, चार पाँच गलत हो जा रहा है, वो एवरेज में है। लेकिन अब ऐसा कर देता है ऐसे से क्या किया जाए, कोई बात नहीं। आप क्या करिए कि इस वीडियो को हम देखेंगे, इसमें कि कंटेंट क्या है, इसमें हर एक एक वर्ड का मीनिंग जानेंगे कि यहाँ क्यों होगा, और हर चीज़ का भी हिंदी जानेंगे कि इस वर्ड का पूरा हिंदी क्या था, इस पूरा जो सेंटेंस था उसका हिंदी क्या था, वो सभी जानने का कोशिश करेंगे। कोशिश करेंगे आपको पूरी तरह से अच्छा लगे और उम्मीद करते हैं आप बहुत सीखेंगे इससे। सबसे पहला इवन एनिमल्स, यहाँ तक कि जानवर भी, इवन एनिमल्स यहाँ तक कि जानवर भी फाइंड इट डिफिकल्ट, मुश्किलों में पाते हैं अपने आप को। अब ये जो एनिमल्स है, ये हमारा जो एनिमल्स है ना, ये हमारा एनिमल्स क्या है, प्लूरल फॉर्म में है, नहीं दिख रहा ना, एनिमल्स किसमें है, प्लूरल फॉर्म में है। और एनिमल्स हमारा प्लूरल है तो वर्ब भी यहाँ प्लूरल लिखा गया है। हम छाट छाट के बता रहे हैं क्योंकि कभी-कभी ग्रामर से ना बहुत अच्छा होता है कि फिलर भरा जाता है, भले मीनिंग पता हो या ना हो। तो एनिमल्स प्लूरल है तो वर्ब भी हमारा प्लूरल होना चाहिए, यानी कि सब्जेक्ट हमारा प्लूरल तो वर्ब प्लूरल होना चाहिए। तो वर्ब प्लूरल होने के लिए क्या होना चाहिए कि जिसके अंत में एस लगता है वो हमारा सिंगुलर होता है, एस फॉर सिंगुलर। तो जैसे इज है ना, तो ये हमारा सिंगुलर है, लेकिन आर हमारा सिंगुलर नहीं है। वाज है तो हमारा सिंगुलर है, लेकिन वर हमारा सिंगुलर नहीं है। फाइंड है तो ये हमारा प्लूरल है, लेकिन फिर से लिख देते हैं, ये जो फाइंड्स है ये हमारा सिंगुलर है, लेकिन फाइंड है ये हमारा प्लूरल है, प्लूरल है। क्यों? क्योंकि फाइंड्स जिसके अंत में एस लगता है वो हमारा वर्ब सिंगुलर होता है, जिसके अंत में एस नहीं होता वो तो प्लूरल होता है। तो यहाँ एनिमल्स जो है वो हमारा प्लूरल है, और जब एनिमल्स प्लूरल है तो ये फाइंड भी क्या हो गया, प्लूरल हो गया। फाइंड भी क्या हो गया, प्लूरल हो गया। तो ठीक है, ये प्लूरल लिखा हुआ था तो ये भी क्या हमारा प्लूरल है। अब फाइंड इट डिफिकल्ट, यानी अपने आप को क्या पाते हैं मुश्किलों में, टू। अब टू के बाद जो भी आता है वो टू के बाद वर्ब का पहला फॉर्म आता है, टू के बाद वर्ब का पहला फॉर्म आता है, और टू के बाद वर्ब का पहला फॉर्म आता है, इसका मतलब वर्ब का पहला फॉर्म बियर है, वियर है, वेयर है, बेयर है, मतलब सब पहला फॉर्म दिया। इसका मतलब हम ग्रामेटिकल नहीं पकड़ पाए, ग्रामेटिकल नहीं पकड़ पाए कि क्या होगा, क्योंकि ऑप्शन फंसा दिया हमको। अगर कोई दूसरा रहता तो मार देते, टू के बाद वर्ब का पहला फॉर्म देना था, वो दिए नहीं। अब ऑप्शन से चुनना पड़ेगा। यहाँ लिखा है आगे खाली स्थान है, to the loss of their loved ones, अपने को खोना यहाँ तक कि वो लोग भी सहन नहीं कर पाते थे, अपने को खोना वो लोग भी नहीं सहन कर पाते। कौन लोग? जानवर लोग। अब थोड़ा सा अगर हम देखें तो यहाँ है मतलब खोना, सहना, बर्दाश्त करना है ना, कि अपने को खोना वो लोग सहन नहीं कर पाते हैं। और सहन नहीं कर पाते का अगर हम यहाँ वियर भर के देखें, डब्ल्यू ई ए आर, तो होगा वियर द लॉस. उसके बाद अगर वेयर द लॉस और बेयर द लॉस, तो सबसे अच्छा है कि अगर ठीक कोई भी ऑप्शन देखते हैं बियर द लॉस, तो एक इडियम है जो आप लोगों को याद रखना होगा, वो है बियर द लॉस. और बियर द लॉस का मतलब होता है सहन करना या बर्दाश्त करना। इसका मतलब होता है सहन या बर्दाश्त करना, ठीक है, सहन करना या बर्दाश्त करना, बियर द लॉस. तो सवाल ये जो चीज है बियर द लॉस, ये आपका फ्रेज है, ये याद रखना होगा कि बियर द लॉस साथ में यूज होने वाला वर्ड है, है ना, ना ही ये सभी चीज, ठीक है। बियर द लॉस क्या है, साथ में वो होने वाला वर्ड जो है वो यूज होने वाला है। तो बियर द लॉस हमेशा एक साथ होता है और ये दोनों का मतलब होता है सहन करना या फिर बर्दाश्त करना। तो अगर हम कोई वर्ड भरते तो गलत हो जाता, क्योंकि कॉम्बिनेशन में तो बियर द लॉस आना चाहिए था, तो यहाँ पे है बियर द लॉस, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये समझ में आया होगा कि क्या है। अब थोड़ा सा क्या करते हैं, सभी का हम हिंदी देख लेते हैं कि है क्या, ठीक है, देख लेते हैं। ये बियर का मतलब था सहन करना या बर्दाश्त करना, और वो जो नीचे वियर लिखा था इसका मतलब तो पहनना था। हम लोग कपड़ा उपड़ा जो पहनते हैं यहाँ, तो वियर द लॉस पहनने वाला हानि, ऐसा तो नहीं होता। या फिर वेयर का मतलब कहाँ, बेयर मतलब नंगा, ये सब लिखा हुआ है। तो बियर मतलब सहन करना या बर्दाश्त करना, आंसर ये है। वियर मतलब पहनना, वेयर मतलब कहाँ, और बेयर मतलब नंगा या खाली या मात्र। अब कभी-कभी होता है कि हम हिंदी बता दिए लेकिन आप कभी रिवीजन कर रहे हो तो साला हिंदी नहीं आ रहा है, क्या होगा क्या होगा, तो फंसना नहीं है, फंसना नहीं है। इसका मतलब यहाँ लिख दिया कि यहाँ तक कि जानवरों के लिए भी बर्दाश्त करना मुश्किल है, वही है बर्दाश्त करना का मुश्किल, बियर द लॉस, अपनों को खोना। ठीक, आगे बढ़े। अब यहाँ तक समझ में आ रहा होगा कि हाँ ठीक लग रहा है।
काइंडली एक्सपेक्ट माई, कृपया तुम मेरा क्या करो, स्वीकार करो। अब क्या करना है, सबसे पहले हमें तो ढूंढना है माई, माई के बाद आना क्या चाहिए। काइंडली एक्सपेक्ट, ये जो माई है वो हमारा है पॉजिटिव एडजेक्टिव, ठीक है। काइंडली एक्सेप्ट माई, अब माई है, माई पॉजिटिव एडजेक्टिव है, और जब पॉजिटिव एडजेक्टिव आता है तो आगे हमको नाउन चाहिए होता है, आगे नाउन चाहिए होता है। और जब आगे नाउन चाहिए होता है तो देखेंगे तो थोड़ा थोड़ा फंस जाएँगे देख करके, साला जानबे नहीं करते कि नाउन को नहीं छांटने तो क्या करेंगे, कोई बात नहीं, थोड़ा सा मीनिंग जान लेंगे उसका, क्योंकि कभी भी पॉजिटिव एडजेक्टिव के बाद क्या होता है, नाउन आया करता है, लेकिन पॉजिटिव प्रोनाउन के बाद नाउन नहीं आया करता है। जैसे पॉजिटिव एडजेक्टिव में थोड़ा सा अगर हम एग्जांपल लें तो ये माई हो गया, तो इसका पॉजिटिव प्रोनाउन अगर लिखेंगे तो माइन हो गया। अगर ये योर हो गया तो इसका पॉजिटिव प्रोनाउन जो लिखेंगे वो योर्स हो गया। अगर हीज हो गया तो इसका हीज हो गया। अब सवाल ये बात का फंसता है कि साला हीज है और हीज है, ये पॉजिटिव एडजेक्टिव ये पॉजिटिव प्रोनाउन, पहचानेंगे कैसे कि पॉजिटिव एडजेक्टिव है पॉजिटिव प्रोनाउन। तो ध्यान रखना है कि पॉजिटिव एडजेक्टिव के बाद नाउन का प्रयोग हम करेंगे, लेकिन पॉजिटिव प्रोनाउन के बाद हम नाउन का प्रयोग नहीं करेंगे, ठीक। तो काइंडली एक्सपेक्ट मतलब एक्स, मतलब स्वीकार वाला है, तो काइंडली एक्सेप्ट माई क्या करना है, on your new hair cut, जो तुम नया नया हेयर कट बाल जो कटाया है, ये जो मुर्गा जैसे ऐसे ऊपर कर लेना, बड़ा मस्त लग रहा है, है ना। It your personality, अब ये तुम्हारे पर्सनैलिटी को क्या कर रहा है, ये तुम्हारे पर्सनैलिटी को कर क्या रहा है, तो ये तुम्हारे पर्सनैलिटी को क्या कर रहा होगा देख लेते हैं। सबसे पहले अगर हम छाटना स्टार्ट करें सेकंड नंबर से देखें तो it your personality, it your complaints your personality, तुम्हारे पर्सनैलिटी को शिकायत करता है ये, ये तो पहले तो ऐसा ही गलत हो गया। जब हेयर यहाँ जबकि बोल दिया है कि योर हेयर कट जो है वो काइंडली एक्सेप्ट, मेरा स्वीकार करो तुम्हारा हेयर कट, अब देख लेते हैं क्या है। यहाँ पर लिखा है कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट सब में कॉम्प्लीमेंट है, स्पेलिंग सब में सेम है, C O M P L I, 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 और उसके बाद यहाँ लिखा है एक में खाली चेंज है, यहाँ पे ई कॉम्प्लीमेंट, और ये, ये कॉम्प्लीमेंट काटना होगा। क्यों काटना होगा कॉम्प्लीमेंट? क्योंकि ये कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है पूरा करना, पूरा करना। और जबकि हम पहला में अगर भरेंगे काइंडली एक्सपेक्ट माई कॉम्प्लीमेंट, मेरा स्वीकार करो पूरा करना, अरे पूरा करना स्वीकार करो कि हम जो, एक मिनट हम बता दे रहे हैं, ये इसका मतलब पूरा करना, लेकिन ये कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है प्रशंसा, ठीक। अब बोल रहा है काइंडली एक्सेप्ट माई, माई पूरा करना, मेरा पूरा करना तुम स्वीकार करो या मेरी प्रशंसा, मेरी प्रशंसा तुम स्वीकार करो। तो ये बोला कि काइंडली एक्सेप्ट माई कॉम्प्लीमेंट, मेरी प्रशंसा को तुम स्वीकार करो on your new hair cut, जो नया हेयर कट किया है तुम उसका प्रशंसा को तुम स्वीकार करो। अब यहाँ अगर हम ये भरते तो गलत हो जाएगा कि तुम नया हेयर कट को पूरा करने का स्वीकार करो, पूरा करने का स्वीकार करो कोई हिंदी है, ये तो ऐसा ही गलत हो गया, तो ये मेरा गलत हो गया। और जब ये गलत हुआ और ये गलत हुआ तो मेरे पास दो ऑप्शन बचा, बी और सी, और बी और सी में अंतर क्या है?
थोड़ा सा अंतर क्या है देख लेते हैं। C O M P L I M E N T, C O M P L I, C O M P L E. अच्छा यहाँ पे अंतर है। अच्छा देखने वाला बात है कि यहाँ कॉम्प्लीमेंट्स लिखा हुआ है और यहाँ भी कॉम्प्लीमेंट्स लिखा है, दोनों सेम वर्ड लिखा हुआ है। क्या दोनों सेम वर्ड होगा? काइंडली एक्सेप्ट माई कॉम्प्लीमेंट, मेरी प्रशंसा को स्वीकार करो, तुम्हारा हेयर कट जो है वो बहुत अच्छा है। इट कॉम्प्लीमेंट योर पर्सनैलिटी, तुम्हारे पर्सनैलिटी को प्रशंसा करता है। अरे तुम्हारे पर्सनैलिटी को प्रशंसा नहीं करता, ऐसा होना चाहिए कि मेरा प्रशंसा को तुम स्वीकार करो, तुम्हारे पर्सनैलिटी को ये मस्त पूरा कर रहा है, है ना, जो कमी था वो पूरा कर दिया तुम्हारा हेयर कट। तो इसका मतलब पूरा करना आना चाहिए ना इसका मीनिंग में, तो पूरा करना आना चाहिए। तो यहाँ हो जाएगा, ये है कॉम्प्लीमेंट्स, पूरा करना, पूरा करना, और ये हुआ कॉम्प्लीमेंट्स जिसका मतलब है प्रशंसा। आपको चिंता करने की नहीं बात है, सब चीज लिखा हुआ है इसमें, ठीक है। तो ये कॉम्प्लीमेंट्स मतलब पूरा करना। अब वह काइंडली एक्सेप्ट माय कॉम्प्लीमेंट, मेरी प्रशंसा को तुम स्वीकार करो, on your new hair cut, इस नए हेयर कट को। इट कॉम्प्लीमेंट्स योर पर्सनैलिटी, ये तुम्हारे पर्सनैलिटी को पूरा करता है। अब इसको याद कैसे रखेंगे वो थोड़ा सा हम बता देते हैं, ठीक है। आगे बता दें, यही बता, यही बता देते हैं, पूरा मिटा देते हैं, ठीक है। आंसर नंबर आप सेकंड कर लीजिए, आगे लिखा हुआ है। हम याद करने का थोड़ा ट्रिक बता देते हैं इसका। सबसे पहले अगर हम बोलते हैं आपको कि कंप्लीट, कंप्लीट लिखने अगर बोले, ऐसे लिखते हैं कंप्लीट, और जब कंप्लीट ही पूरा कर रहा है, कंप्लीट पूरा कर रहा है, ठीक, कंप्लीट अगर पूरा कर रहा है तो इसका मतलब डबल ई, मतलब कंप्लीट पूरा कर रहा है मतलब सब में ई होना चाहिए, आई कहीं होना नहीं चाहिए। तो कंप्लीमेंट कहीं आई दिखा नहीं, कंप्लीट मतलब पूरा, कॉम्प्लीमेंट में भी कहीं आई दिखा नहीं दिखा, तो कंप्लीट मतलब पूरा और कॉम्प्लीमेंट्स मतलब भी पूरा। तो कंप्लीट में कहीं आई नहीं है तो इसका मतलब जहां आई नहीं है वो पूरा करना का मीनिंग होगा, तो इसका मतलब कंप्लीट करना होगा। और जहां आई है इसका मतलब प्रशंसा करना, सब चाहता है आई यानी मैं प्रशंसा करूं सबका, आई मैं, तो यहाँ हो गया आई कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्ली। जहां आई है मतलब प्रशंसा करना, आई मैं सबको प्रशंसा करता हूँ, मैं सबका प्रशंसा करता हूँ। ई है किसी का नहीं करता, ई खाली सब चीज को काम को पूरा कर ले चलता है। याद कैसे रखेंगे? आई मतलब मैं, मैं सबका प्रशंसा करता हूँ, और ई, ई है नहीं, ई सर, ई सबको खाली काम पूरा कर ले चलता है। मैं सबका प्रशंसा करता हूँ, आई सबका प्रशंसा करता हूँ, ई सबका काम पूरा कर ले चलता है। तो जकर में ई वो सबका काम पूरा कर ले चलता है, आई मैं सबका प्रशंसा कर ले चलता हूँ। ठीक, आगे बढ़े। अब सबका यहाँ पे हिंदी लिखा हुआ, ठीक है, प्रशंसा शिकायत, प्रशंसा पूरक, प्रशंसा प्रशंसा और पूरक पूरक। आपकी नई हेयर कट आपको बहुत जच रही है, आपकी पर्सनैलिटी को ये पूरा करती है, ऐसा स्वीकार करो, ऐसा बता रहे हैं हम, ठीक है। तो ये उसका हिंदी में।
Since she had never travelled abroad, since she had never, she, uh, since she had never travelled abroad, she was both and nervous for her upcoming trip. आने वाले ट्रिप में वो दोनों चीज है। क्या चीज है? एक नर्वस है तो एक और क्या होता है आदमी। देखिए सबसे पहले क्या है, अब सबसे पहले अगर देखें तो ये हैड के साथ मेरा दिया हुआ वर्ब का तीसरा फॉर्म, ठीक। Since she had never travelled abroad, क्योंकि अभी तक तो सबसे पहले जब से हुई है तब से तो अभी तक नहीं गई है, नेवर ट्रेवल्ड अब्रॉड, कभी नहीं गई। She was both, अब वो अगर अगला ट्रिप जाना चाह रही है, अपकमिंग वाले ट्रिप में अगर जा रही है, तो she was both, वो दोनों है, और बोथ के साथ हमेशा एंड का प्रयोग होता है, तो बोथ के साथ एंड है, बोथ के साथ क्या है, एंड का प्रयोग है। तो बोथ, अब दोनों है, वो क्या क्या है, तो आपको ध्यान रखना होगा थोड़ा सा कि जब हम लोग रिजल्ट का वेट करते हैं तो हम लोग पॉजिटिव में होते हैं, सब कुछ पॉजिटिव में भी नर्वस जो होता है ना वो दो चीजों में होता है, एक नेगेटिव होता है, एक पॉजिटिव होता है। अगर मान लेते हैं कि हम बहुत जिसे कोई गलत काम कर दिए हैं तो वहां अगर नर्वस है तो वो नेगेटिव का है, लेकिन मान लेते हैं अगर रिजल्ट आने वाला है, अच्छा एग्जाम गया है, तब भी नर्वस है, पता नहीं टॉप करेंगे कि नहीं, इसका मतलब पॉजिटिव नर्वस है हम, है ना। तो दोनों चीज होता है, तो हम दो चीज होते हैं उसमें, एक रिजल्ट आने वाला दो चीज होते हैं, एक नर्वस इस बात से होते हैं कि पता नहीं क्या होगा, टॉप करेंगे कि नहीं, और दूसरा चीज ये तो एक एक्साइटेड होते हैं, जल्दी आ जाओ यार, जल्दी आ जाओ, ऐसा होता है। तो आप याद रखिएगा कोई अच्छा चीजों में हमेशा दो चीज होता है, और दो चीज हमेशा साथ में प्रयोग होता है, और वो होता है excited and nervous, excited and nervous. हम सबका मीनिंग बताएंगे, टेंशन नहीं लेना है। तो since she had never travelled abroad, क्योंकि अभी तक तो अब्रॉड गई नहीं है, लेकिन आने वाले ट्रिप में वो क्या है, जब जा रही है तो बहुत ज्यादा उत्सुक है और नर्वस भी है कि पता नहीं क्या होगा, पता नहीं क्या होगा, तो वो नर्वस है, लेकिन खुश इस बात से है कि हम पहली बार जा रहे हैं। वही बोले ना, रिजल्ट वाला कहानी है। जैसे कोई गलत काम किए हैं तो वो नर्वस है, बैठे हुए चुपचाप, है ना, एक्साइटेड नहीं रहते उसमें, लेकिन मान लेते हैं रिजल्ट आने वाला है, ये अच्छा काम है, और पहली बार ट्रिप में जा रही है, ये भी तो बढ़िया है, उसके लिए उत्सुकता है, पहली बार रिजल्ट आएगा, अरे साला उत्सुक है, और नर्वस इस बात से है कि पता नहीं क्या होगा, गुदगुदी लग रहा है अंदर से ना, पूरा बका जाते हैं। तो ये, तो इसका मतलब क्या हो गया, बोथ एक्साइटेड होगा। तो आप याद रखें कि जब भी अच्छे कामों में अगर नर्वस होता है तो आदमी एक्साइटेड भी होता है, तो इसका मतलब excited and nervous, excited and nervous. अब थोड़ा सा इसका हम हिंदी आगे देख लें। हाइप्ड का मतलब होता है प्रचार करना, हाइप्ड का मतलब क्या होता है, प्रचार करना। अपैथेटिक का मतलब होता है उदासीन, अपैथेटिक मतलब क्या होता है, उदासीन। एक्साइटेड का मतलब उत्तेजित, और होपफुल का मतलब क्या होता है, आशावादी। थोड़ा सा हिंदी इसका है, क्योंकि वो कभी भी विदेश यात्रा तो गई नहीं, हम बोले थे ना कि कभी नहीं गई थी, इसलिए वो उत्सुक और नर्वस दोनों थी कि पहला ट्रिप आने वाला है उसका। अब देखते हैं क्या होने वाला है, ठीक है।
He could feel, सबसे पहले यहाँ अगर देखें he could, could क्या है हमारा मॉडल, और मॉडल के बाद क्या आता है वर्ब का पहला फॉर्म। तो मॉडल के बाद वर्ब का पहला फॉर्म है he could feel every and artery in his body. अच्छा, इसका मतलब होता है ये क्या बोलते हैं उसको, धमनी, है ना। वो महसूस कर सकते हैं अपने धमनी और लीवर को। लीवर मतलब ये जिसको यकृत बोलते हैं ना, लीवर को यकृत, यकृत को कोई महसूस नहीं कर पाता है, ठीक है। हम लोग दो ही चीज महसूस कर पाते हैं, एक वही धमनी जो धप करता है और एक ये गाड़ी। कोई आदमी नहीं देखता, कोई मर जाता तो यहाँ चेक करेगा, है ना, नस नस यहाँ चेक करेगा, ये वाला चेक करेगा, और नहीं तो फिर ये पंप करके दिखाएगा, है ना, और धमनी। उसके बाद तो बिट मतलब तो मारना हो गया, प्लेस मतलब कोई जगह हो गया, विन का मतलब नस। ये तो होता नहीं यार, ये दोनों से कोई रिलेशन है ही नहीं क्वेश्चन का, है ना, ये दोनों का कोई रिलेशन नहीं है इस क्वेश्चन से, क्योंकि धमनी है तो आगे शरीर का ही कोई अंग होना चाहिए था, तो शरीर का कोई अंग दो है, ये तो है नहीं, प्लेस कोई जगह का नाम है, ये बिट है नहीं, ठीक है, बिट हार जाना, तो इसका मतलब है कि ये दोनों तो खत्म हो गया, और जब ये दोनों खत्म हो गया तो मतलब दो ही है मेरा शरीर का अंग, आर्टरी एक धमनी दिया हुआ है, तो दो अंग है, या तो लीवर है या तो विन है, लेकिन हम लोग महसूस किसको कर पाते हैं, फील है, he could feel. तो हम लोग फील जो कर पाते हैं वो नस को फील करते हैं ऐसे छू करके। हम लोग यकृत को कलेजी पोटा वोल्टे पे एकदम पेटा फाड़ के ऐसे घुसा थोड़ी देंगे, नहीं बेटा धड़ा कर लो, ऐसा तो नहीं करते। अब थोड़ा सा देख ले इसका हिंदी, हाँ, और थोड़ा सा समझा देते हैं कि ये मॉडल है, तो मॉडल के बाद क्या आता है, वर्ब का पहला फॉर्म ये बता दिए। अब एंड है तो एंड के पहले बॉडी का अंग है तो एंड के बाद भी बॉडी का अंग ही होना चाहिए। एंड के पहले बॉडी का अंग दो तब एंड का बाद, एंड के बाद अगर कुछ कुछ भी होता है, एंड के बाद अगर कोई निर्जीव होता तो एंड के बाद भी निर्जीव देना पड़ता। एंड के पहले पॉजिटिव तो एंड के पहले पॉजिटिव, नेगेटिव तो नेगेटिव, एंड के पहले कॉम्परेटिव तो कॉम्परेटिव, एंड के पहले प्लूरल तो एंड के बाद भी प्लूरल, मतलब एंड जो है ना दोनों साइड बराबर करके रखता है। तो एंड के पहले ये शरीर का अंग है तो यहाँ भी शरीर का अंग होना चाहिए था। In his body, his body, अब हिज क्या हो गया, अभी हम बताए थे ये पॉजिटिव एडजेक्टिव। सर क्यों? क्योंकि आगे बॉडी जो है हमारा नाउन है, ठीक, आगे बढ़े। अब ये इसका हिंदी, बिट मतलब हराना पीटना, लिवर यकृत या जिगर जिसको हमने कुछ कर सकते हैं, विन नस को हम महसूस कर सकते हैं, बिट हराना, प्लेस मतलब जगह, ये दोनों कोई मतलब नहीं था, दो शरीर का अंग था जिसमें ये नहीं होगा ये होगा। आंसर भी है वो अपने शरीर की हर नस और धमनी को महसूस कर सकता था। आगे बढ़े, the humour of the gods is cruel, मतलब the humour of the gods, भगवान के जो मजाक है इज क्रूएल, बहुत ही खराब है। और they see more than we do, जो हम लोग करते हैं उनसे ज्यादा वो देख लेते हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा अगर देखें तो The humour of the gods is cruel, ये जो भगवान के जो मजाक है वो बहुत ही क्रूएल है। और they see more than we do, जो हम लोग करते हैं। अच्छा एक मिनट, ये तो हम लोग कह रहे हैं, ये हम लोग कह रहे हैं ना कि humour of the gods is cruel, मतलब भगवान के मजाक जो है बहुत खराब है। और आगे बोल रहे हैं कि they see more than we do, जो हम लोग कर, अभी हम बोल रहे हैं कि जो हम लोग करते हैं ना भगवान उसे ज्यादा दिखता है, तो हम लोग क्या कंफर्म कहते हैं, या फिर बोलते हैं कि जो दूसरे के बारे में गड्ढा खोदता है उसका दस गो गड्ढा अपने खोड़ा रहता है, क्या ये हम कंफर्म कहते हैं? ऐसा धारणा है, ऐसा मानना है। तो ऐसा जब मानना होता है तो यहाँ बोलेंगे कि भगवान के मजाक तो बहुत क्रूएल है और शायद हम लोग जो करते हैं उनसे वो ज्यादा देख लेते हैं। शायद, हमेशा शायद में बोलेंगे ना, और जब हमेशा शायद में बोलेंगे तो इसका मतलब होता है शायद का इंग्लिश है यहाँ पर परहैप्स। क्या है? परहैप्स। शायद they see more than we do. अब मोर देन है तो ये कॉम्परेटिव है, नहीं तुलना कर रहे हैं। क्या तुलना कर रहे हैं कि दे सी, वे लोग देख लेते हैं जो हम लोग कर लेते हैं उससे ज्यादा, तो तुलना कर रहे हैं और शायद में तुलना कर रहे हैं, इसलिए इसका आंसर होगा हमारा सी नंबर। हाउएवर का मतलब होता है हालांकि, ओड्स मतलब होता है क्या बोलते हो, विपरीत स्थितियां, है ना, बदतर स्थिति हो जाना, बहुत खराब, ये सभी चीज है। तो इसका थोड़ा सा हम मीनिंग देख लें। आंसर नंबर क्या, सी सही है। और अनलाइकली संभावना ना होना, एकदम ना होना। अच्छा लाइक और डिसलाइक, एक होता है लाइक, एक होता है डिसलाइक, आप लोग जो करते हैं तो ये डिसलाइक मतलब होता है पसंद नहीं करना, लेकिन अनलाइक गलत हो जाता है। अगर अनलाइक मतलब ऐसा पसंद नहीं करना, ये गलत है। अनलाइक का मतलब होता है संभावना ना होना। थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि लाइक मतलब पसंद करना, डिसलाइक पसंद नहीं करना। लाइक और अनलाइक मतलब पसंद नहीं, अनलाइक मतलब संभावना ना होना। ऑड्स का मतलब होता है विभिन्न परिस्थितियां, विरोधी स्थितियां, है ना, विषम स्थिति, उसको बोलते हैं असमानता। परहैप्स का मतलब क्या होता है, शायद, हाउएवर मतलब हालांकि। भगवान का मजाक क्रूर है, वो या शायद हमसे अधिक देखते हैं जो हम करते हैं, ऐसा ही लिखा हुआ था उसमें। अरे बापा, अच्छा, I envy, I envy the way, मैं जलता हूं। The way मतलब उन तरीकों से, क्या है वो तरीका देख लेते हैं। आई इनवी द वे, मैं उन तरीकों से जलता हूं, मैं उनसे जलता हूं। सी, सी ऑल टास्क, वो सभी कार्य करती है। ऑल के बाद हमेशा काउंटेबल नाउन है, और काउंटेबल जो नाउन होता है वो हमेशा प्लूरल फॉर्म में आना चाहिए, तो प्लूरल में लिखा लेता है ऑल टास्क, सभी कार्य। With such ease and speed, ease मतलब बहुत ही आराम से और तेजी से कर लेता है, बहुत आराम और तेजी से वो कर लेता है। आई इनवी द वे, मैं इसलिए उससे जलता हूं क्योंकि वो सारे काम को क्या कर लेता है, आसानी से क्या कर लेता है, स्पीड से और आसानी से कर लेता है। इसका मतलब सारे काम को क्या कर लेता है, पूरा कर लेता है। और सारे काम को पूरा करने का एक ही मीनिंग होता है, वो है कैरीज आउट। कैरी आउट का मतलब होता है काम पूरा कर लेना।
है ना। कैरी आउट का मतलब क्या होता है? कार्य पूरा कर लेना। तो वही बोल रहा है कि मैं, मैं उससे जलता हूँ क्योंकि वो सभी काम और जितना भी काम है वो बहुत ही आसानी और स्पीड से कर लेती है, है ना, पूरा कर लेती है उसको, इसलिए तो कैरी आउट है जो उसका मीनिंग। सबसे पहले अकाउंट फॉर मतलब तो जवाबदेही होना था किसी चीज के लिए, तो ये तो होगा नहीं, किसी चीज के लिए जवाबदेही देना, ठीक है। तो यहाँ तो समझ में आ गया कि हम उनसे जलते क्यों, क्योंकि वो पूरा कर लेती है हर काम। कैरी आउट मतलब पूरा करना। आपको थोड़ा सा ये फ्रेजल याद करना होगा, ठीक है, पूरा करना। अब थोड़ा सा इस क्वेश्चन का हिंदी और आंसर चेक कर लें। आंसर नंबर ये है, कैरीज आउट मतलब अंजाम देना या पूरा कर लेना। अब पूरा करना भी लिख सकते हैं इसको, पूरा करना। ड्विंडल मतलब ऐसे भी कमी होना होता है ना, तो खत्म हो जाना। ड्विंडल मतलब कमी होना, तो ड्विंडल्स आउट मतलब खत्म हो जाना। ब्रिंग अबाउट मतलब पूरा करना, ब्रिंग अबाउट मतलब हाँ। अब आप लोग का ये सवाल होता है कि सर ब्रिंग अबाउट क्यों नहीं हुआ, ब्रिंग अबाउट भी तो पूरा करना हुआ। अब थोड़ा सा पीछे चलते हैं, यहाँ पे कोई भी काम को तेजी से खत्म करने के सेंस में हमेशा कैरी आउट आता है, ब्रिंग अबाउट नहीं आता है। याद रखिएगा इस बात को कि कभी भी कोई काम को अगर पूरा करना है या फिर अंजाम देने का सेंस आता है, हम क्या बोले, वो काम को बहुत अच्छे तरीके से कर लेती है पूरा, और इसलिए वो क्या करती है, उससे बहुत जलती है। तो इसका मतलब काम को पूरा कर लेती है, इसका मतलब काम जहां तक है वो वहां तक खत्म करती है ना, मतलब काम को पूरा अंजाम दे देती है। तो जब भी काम के बाद पूरा करने के लिए आए कि बहुत तेजी से करती है, तब वहां पर प्रयोग होता है ये कैरीज आउट, ब्रिंग अबाउट नहीं प्रयोग होता है, आप याद रखिएगा। अंजाम देना और पूरा करना एक अलग है, मतलब काम के सेंस में हमेशा कैरीज आउट का प्रयोग होगा, ये याद रखना है। काम के सेंस में क्या प्रयोग होगा, कैरीज आउट, ब्रिंग अबाउट नहीं प्रयोग होगा, ठीक। अकाउंट फॉर मतलब जवाबदेही होना किसी चीज के लिए। तो मुझे उससे बहुत जलन है क्योंकि वो सभी काम समय पर और जल्दी से निपटा देती है, यानी जल्दी से निपटा देती है, जल्दी से कर लेती है, मतलब अंजाम तक पहुंच जाती है, पूरा कर देती है वो काम को। फिर से बोल रहे हैं कि कैरीज आउट तभी प्रयोग होगा जब कोई काम से संबंधित रिलेटेड हो, है ना, काम पूरा कर दिया, अपने अंजाम तक पहुंचा दिया, लेकिन ये कभी नहीं होगा ब्रिंग अबाउट, ठीक, याद रखिएगा इस चीज को। Jasmita is one of the most, अब वो जस्मिता जो है वो वन ऑफ द मोस्ट, अब क्या है वो girl person I have ever meet as she has many talents, उसके पास बहुत सारा टैलेंट है। मैंने Jasmita is one of the most persons, उन लोगों में से वो एक है जिससे हम आज तक मिले हैं कि उसके पास बहुत सारा टैलेंट्स है। मैनी के बाद जो है ना वो प्लूरल आता है, मैनी के बाद कोई भी काउंटेबल नाउन हो वो प्लूरल फॉर्म में आता है, तो मैनी के बाद प्लूरल लिखा है, लेकिन अगर मैनी के बाद ए रहता ना तो फिर वो सिंगुलर में आता, ठीक है। तो सभी मीनिंग एक जैसा है, बस केवल स्पेलिंग चेंज है। स्पेलिंग क्या है, तो वर्साटाइल। वर्साटाइल का मतलब होता है बहुमुखी प्रतिभा वाला। बहुमुखी प्रतिभा वाला मतलब जिसके पास बहुत सारा प्रतिभा हो, बहुत सारा कुछ जानता हो वो। तो Jasmita is one of the most versatile persons. और वन ऑफ द के बाद हमेशा याद रखा गया कि नाउन प्लूरल आता है, इसलिए ये जो पर्सन्स है वो हमारा प्लूरल है।
तो जस्मिता जो है वो सभी में से, सभी बहुमुखी प्रतिभा वालों में से एक है। I have ever meet, जितना हम बहुमुखी प्रतिभा वालों से मिले हैं उनमें से ये एक है। शी हैज मेनी टैलेंट, जिसके पास बहुत सारे टैलेंट है। और वर्साटाइल का स्पेलिंग याद रखना होगा। तो वर्साटाइल का स्पेलिंग लिखने के लिए सबसे आसान तरीका आज हम बता देते हैं। सबसे पहले वर्षा का स्पेलिंग क्या होता है, V E R S A। और वर्षा जो है वो टाइल्स बड़ा मस्त लगा देती है घर में, इसका बस टैलेंट बहुत ज्यादा है, वर्षा टाइल है ये। अब ये हुआ वर्षा टाइल। अब ये स्पेलिंग ढूंढिए कि वर्षा टाइल है कहां पर, तो ये वर्षा टाइल कहाँ है? वर्षा जो है वो टाइल बड़ा मस्त लगा देती है घर में, तो इसका मतलब वर्षा टाइल का स्पेलिंग यहाँ पर तो नहीं है, आई तो है नहीं कहीं, आई है लेकिन उसके बाद क्या लिखा है, ए आई है, ए आई है यहाँ पे नहीं है। उसके बाद है वर्षा टी ई है, तो टी ई है नहीं, गलत हो गया। वर्षा T E L E, T E L E है, ये भी गलत हो गया। तो एक ही नंबर में लिखा हुआ है, डी नंबर में इसका आंसर है। ठीक, अब इसका थोड़ा सा देख ले। वर्साटाइल बहुमुखी बहुगुणी, वन ऑफ द के बाद नाउन प्लूरल आता है, वो बता चुके हैं। जस्मिता उन सभी बहुगुणी व्यक्तियों में से एक है जिनसे मैं कभी मिला हूं, क्योंकि उनमें बहुत टैलेंट है। अब दिस हमारा है सिंगुलर, और दिस जब सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर होना चाहिए, और वर्ब सिंगुलर है तो वर्ब सिंगुलर है तो ए सिंगुलर ही सिंगुलर, और एच वाले के साथ हमेशा वर्ब का तीसरा फॉर्म लगता है। एच मतलब होता है हैव, एच मतलब होता है हैज, एच मतलब होता है हैड, ये तीनों के साथ वर्ब का तीसरा फॉर्म होता है। वर्ब का तीसरा फॉर्म गिवन दिया हुआ है। This has given rise to the view that the legal code, legal code का मतलब होता है वही क्या बोलते हैं उसको, वैधानिक, लीगल मतलब क्या बोलते हैं, वैध, है ना, कानूनी संहिता जो होता है वो इज अगेंस्ट वुमेन। और किसके अगेंस्ट, मतलब यहाँ कह रहा है कि this has given rise to the view, मतलब यहाँ एक राइज टू द व्यू का मतलब एक नजर जो है, एक सोच जो उभर के आया है धारा, वो दैट द लीगल कोड की जो संहिता है, उसका कानूनी संहिता जो है इज अगेंस्ट वुमेन, किसके पक्षपातपूर्ण में है, तो महिलाओं के पक्षपातपूर्ण में है, मतलब महिलाओं के पक्षपातपूर्ण में। और सबसे पहले बैक नहीं, फ्रैंक का मतलब क्या होगा, फ्रैंक नहीं होगा, ब्यास्ट मतलब होता है पक्षपातपूर्ण, पक्षपातपूर्ण, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर। थोड़ा सा जल्दी जल्दी बढ़ेंगे क्योंकि लाइट कट गया है, इन्वर्टर टी मारने लगता है। अब थोड़ा सा इसका हिंदी देखते हैं, इसका आंसर पहले चेक करते हैं कि सही है कि नहीं। आंसर है सी नंबर। बेक्ड का मतलब पकाना, जो हम लोग बेकरी वगैरह खाते हैं पकावल उकावल, उसको भी याद रख सकते हैं इसे। फ्रैंक का मतलब स्पष्ट नहीं बोलते, फ्रैंक बोल दिया यार, है ना। ब्यास मतलब पक्षपातपूर्ण, डुप्लिसिटीज मतलब दोगलापन, यार धोखा उखा जो देता ना उसको बोलते हैं। तो इससे यह धारणा बनी है कि कानूनी संहिता महिलाओं और गरीबों के प्रति क्या है, पक्षपातपूर्ण है। थोड़े जल्दी चलते हैं। The heard that the relationship was stormy, मतलब अब थोड़ा सा देखिए, द हियर्ड, ऐसा सुना गया दैट की कि जो उसका रिलेशनशिप है, ऐसा माना गया, सुना गया है कि उसका जो रिलेशनशिप है बहुत ही प्रचंड है, स्ट्रॉमी है, and had broken up several times. Several के बाद हमेशा प्लूरल आता है, इसलिए टाइम्स है। मतलब उसका जो रिलेशनशिप है वो बहुत ही प्रचंड है, इसलिए बहुत बार क्या है, टूटा भी है। ठीक है, क्या है, टूटा भी है। तो इसका आंसर में क्या होना चाहिए, अभी थोड़ा सा अगर देखें, द इम्प्यूट, द ऑर्डिनेट का मतलब होता है ऑर्डिनेट करना, किसी चीज को बढ़ाना, तो इनऑर्डिनेट तो ये गलत हो गया क्योंकि हमको यहाँ नेगेटिव मीनिंग हो गया है ना, असामान्य तो यहाँ कोई मीनिंग दे नहीं रहा। उसके बाद है इम्पग्न, है ना, उपहास, मजाक, डिराइड, बहस, क्या बोलते हैं उसको, बहस होता है ना, भूल गए थे, बहस करना, इम्पग्न। तो यहाँ बहस करने बोल रहा है कि उसका रिलेशनशिप बहुत ही मजबूत था, और मजबूत होने के कारण क्या था कि मतलब प्रचंड था उसका, और प्रचंड होने के कारण वो सेवरल टाइम्स, बहुत ही अनेकों बार क्या हुआ था उसका, टूट गया था। ठीक है, तो ये ए नंबर, इंक्वायरी, इंक्वायरी मतलब क्या होता है, पूछताछ, इंक्वायरी मतलब पूछताछ। तो द इंक्वायरी हियर्ड मतलब इंक्वायरी ऐसा सुना गया है ना, पूछताछ ऐसा हुआ कि उसका जो रिलेशनशिप था बहुत ही प्रचंड था, लेकिन जो उसका मतलब बहुत ही उसका रिलेशनशिप प्रचंड था, फिर भी उसका क्या हुआ, बहुत सारे टाइम तक उसका रिश्ता टूट गया था, प्रचंड बहुत था उसका रिश्ता था, ऐसा पूछताछ में हुआ था। ठीक है, अब सबसे पहले इसका हम आंसर चेक करते हैं कि इंक्वायरी ठीक है या नहीं है। तो इंक्वायरी मतलब जांच पड़ताल, पूछताछ करना, सही मिला ए नंबर। इम्प्यूट मतलब आरोप करना, इनऑर्डिनेट असामान्य, और इम्पग्न मतलब बहस करना, ये भूल गए थे। पूछताछ में पता चला कि उनका रिश्ता हलचल से भरा था, हलचल से भरा था मतलब प्रचंडों से भरा था, है ना, प्रचंड से भरा था और कई बार टूट चुका था। वही चीज यहाँ पे लिखा हुआ है कि द इंक्वायरी, उसका पूछताछ, हियर्ड सुनवाई हुआ, दैट द रिलेशनशिप की जो उसका रिलेशनशिप है वाज स्ट्रॉमी, बहुत ही प्रचंड था, and had broken up several times, और इसलिए बहुत बार टूट चुका था। चलिए अब है टेंथ नंबर। टेंथ नंबर में है अ हॉल्यूसिनेशन। ए जो है वो सिंगुलर काउंटेबल नाउन को लाता है, तो सिंगुलर काउंटेबल हॉल्यूसिनेशन है, एस नहीं है, ठीक है। अ हॉल्यूसिनेशन, अब अ है सिंगुलर है तो यहाँ इज सिंगुलर है। एन एरर इसलिए है क्योंकि ई से एरर स्टार्ट होता है, अंक से अवलंब एन लगता है, तो यहाँ पे एन है। A hallucination is an error in perception, यानी कहने का मतलब कि धारणा का जो मति भ्रम है उसमें एक गलतियां हैं, धारणा के भ्रम में एक गलतियां हैं। क्या गलतियां हैं कि that is why it is often, कि ये ज्यादातर मेंटल हेल्थ इश्यूज को देता है। किससे जुड़ा हुआ है ये? ज्यादातर मानसिक स्वास्थ्य स्थिति से जुड़ा हुआ है, मेंटल हेल्थ इश्यू से, मानसिक स्वास्थ्य इश्यूज यानी मुद्दा से ये जुड़ा हुआ है। तो इसका मतलब है कि यह जुड़ा हुआ का मतलब it is why is often accounted with. सबसे पहले ये अकाउंटेड विथ कोई वर्ड होता नहीं है, क्यों नहीं? क्योंकि या तो अकाउंटेड अकाउंट टू होता है या तो अकाउंट फोर होता है, दो ही वर्ड होता है, अकाउंट विथ होता नहीं है। डिस्पोज ऑफ का मतलब होता है बचना, डिस्पोज ऑफ का मतलब क्या होता है? बचना। सस्पेंडेड, सस्पेंड तो आप सब लोग जानते होंगे, निलंबित हो जाना, हटा देना, है ना, ये होता है निलंबित होना। और एसोसिएटेड विथ का मतलब, एसोसिएट का मतलब होता है जुड़ना, जुड़ा हुआ, जुड़ा हुआ। यहाँ क्वेश्चन बोल रहा है कि जो धारणा के भ्रम जो है उसमें एक गलतियां हैं। क्या गलतियां हैं? कि ये जो है ज्यादातर किससे जुड़ा था, जो हॉल्यूसिनेशन कहाँ होता है? दिमाग में ही तो होता है, है ना। भ्रम कहाँ होता है? यहाँ पे होता है दिमाग में। तो दिमाग ही से ना जुड़ा रहेगा वो, मेंटल हेल्थ से इशू से जुड़ा रहेगा। और जब मेंटल हेल्थ इशू से जुड़ा हुआ है तो क्या बोला कि that is why, इसीलिए it is often associated with, ये इसीलिए ज्यादातर जुड़ा हुआ रहता है मानसिक यानी दिमागी हालात से ये जुड़ा हुआ रहता है। क्यों? क्योंकि ये मानसिक भ्रम है ना, भ्रम तो दिमाग में होता है ना, इसलिए ये जुड़ा हुआ होता है किससे? मेंटल हेल्थ से जुड़ा रहता है। ठीक, थोड़ा सा इसका हिंदी और आंसर चेक कर ले। अकाउंटेड विथ मतलब होता है, इसका तो बता दिए कोई वर्ड नहीं है। सस्पेंडेड इन मतलब निलंबित कर देना, आंसर डी नंबर है। डिस्पोज ऑफ बचना, और एसोसिएटेड विथ का मतलब साथ जुड़ा हुआ। मतिभ्रम धारणा में एक गलती है, यही कारण है कि मानसिक स्वास्थ्य समस्या से ये जुड़ा हुआ है। ठीक, अब है उसका आंसर कि कौन किसका क्या आंसर है, वो वहां भी था यहाँ भी है। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि ये फिलर्स ज़्यादा नहीं है, है ना। एक वीडियो और होगा जिसमें बारह गो हो, एक और होगा जिसमें ग्यारह या बारह होगा बस। ज़्यादा फिलर्स पूछा नहीं था, पता नहीं क्या एसएससी का मती मार दिया, हमको समझ में नहीं आता, किसी में देता है किसी में नहीं देता है, है ना। तो उम्मीद करते हैं कि ये सेशन ठीक लगा होगा। अगर ठीक लगा तो आप हमारे साथ कंटिन्यू बने रहें।